नमस्कार, सीबीएसई बोर्ड कक्षा नवीं, जिनका विषय हिंदी कोर्स है, उसी के अंतर्गत पाँच अंक का संवाद लेखन आता है। तो संवाद लेखन किसे कहते हैं, पहले तो हम परिभाषा देख लेते हैं। संवाद लेखन की परिभाषा, दो या दो से अधिक लोगों के आपस की बातचीत को संवाद कहते हैं। जब कोई दो लोग आपस में बातचीत करते हैं, दो हो सकते, तीन होते, चार होते हैं, आपस में जो बैठकर बात करते हैं उसी को हम क्या संवाद कहते हैं। तो फिर आगे दिया, जब किसी की बातचीत को लिखकर दूसरों के सामने प्रस्तुत किया जाता तो उसे संवाद लेखन कहते हैं। ठीक, देखो दो लोग आपस में बातचीत करते हैं उसे क्या कहते हैं, संवाद। अब जब उसी जो आपस की बातचीत को लिखकर प्रस्तुत कर दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं, संवाद लेखन। अब संवाद लेखन के लिए क्या क्या चीजें आवश्यक हैं? संवाद लेखन के लिए आवश्यक बातें हैं, पहले तो संवाद की भाषा सरल होनी चाहिए। दूसरा, संवाद छोटे और स्पष्ट होने चाहिए। तीसरा, संवाद विषय से संबंधित होने चाहिए, ऐसा नहीं कि पूछा कुछ गया और लिख दिया आपने कुछ। ठीक, विराम चिन्हों का सही प्रयोग होना चाहिए। तो इन जो ये ध्यान देने जरूरी बातें हैं, इनका हम विशेष रूप से ध्यान रखेंगे तो निश्चित रूप से हम एक बहुत अच्छा संवाद लेखन लिख पाएंगे। इसके लिए मैं अलग से संवाद लेखन की कुछ वीडियो बनाऊंगा जिन्हें आप देख सकते हैं। मेरा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबा दीजिएगा तथा साथ में शेयर भी करिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।